हाय फ्रेंड, मैं Kavita Pandey, welcome back to my channel. So friend, आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं फिर एक नई रेसिपी के साथ आई हूँ जो बहुत ज़्यादा टेस्टी है और बनाना बहुत आसान। तो चलिए शुरू करते हैं।
वैसे तो बहुत सारे सैंडविचेस बनाए होंगे आप, खाए भी होंगे, बट आलू वाले सैंडविच की ना बात ही अलग है। तो जिसके लिए मैंने बॉयल्ड आलू लिया हुआ है। तो चार मीडियम साइज़ के आलू को मैंने बॉईल कर लिया है, उसे हल्का सा मैश कर लिया है।
यहाँ पर पैन मेरा गरम हो गया है। मैं डालूँगी मस्टर्ड ऑयल दो तीन चम्मच, थोड़ा सा जीरा डालूँगी, थोड़ा सा हींग डालूँगी, इसे थोड़ा क्रैकल कर लेती हूँ। एक प्याज मैंने चॉप कर लिया है बारीक, इसे डाल दूँगी। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लूँगी।
गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करूँगी।
तीन से चार ग्रीन चिली मैंने बारीक चॉप कर लिया है, इसे भी डाल दूँगी और अच्छे से फ्राई कर लूँगी। तो देख सकते हैं यहाँ पे प्याज का कलर चेंज हो गया है। तो मैं डालूँगी जिंजर गार्लिक का पेस्ट वन टीस्पून। साथ ही डाल दूँगी सारे मसाले। थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, सारे मसाले ऐड करूँगी अभी। हाफ टी स्पून जीरा powder, one teaspoon coriander powder, half teaspoon हल्दी, हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर। मसालों को अच्छे से फ्राई कर लूँगी। देख सकते हैं यहाँ पे मसाला भी मेरा अच्छे से फ्राई हो गया है। मैं डालूँगी आलू। आलू को भी अच्छे से फ्राई कर लूँगी पाँच छः मिनट।
साथ ही डाल दूँगी नमक, गरम मसाला। अच्छे से फ्राई कर लूँगी। हाफ़ टी स्पून मैंने गरम मसाला ऐड किया है। मसाला भी यहाँ पे मेरा फ्राई हो गया अच्छे से। बहुत ही टेस्टी मसाला बनकर रेडी हुआ है आलू का। यहाँ डालूँगी lemon juice, half lemon juice मैंने लिया है। यहाँ पे आप लेमन जूस की जगह पर ड्राई मैंगो पाउडर भी डाल सकते हो। बहुत ही टेस्टी मसाला बनकर रेडी हुआ है आलू का। अच्छे से मिक्स कर लूँगी इसे।
आलू का मसाला मेरा रेडी हो गया है। चलती हूँ नेक्स्ट प्रोसेस में।
यहाँ पर मैंने ब्राउन ब्रेड लिया हुआ है। इसके जगह पर आप वाइट ब्रेड भी ले सकते हो। अब मैं सैंडविच बना लूँगी। तो मैंने ग्रीन चटनी लिया हुआ है। स्प्रेड कर लूँगी थोड़ा सा। अब मैं आलू का मसाला भी इसमें स्प्रेड करूँगी अच्छे से। ये आलू वाला सैंडविच बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो अच्छे से आलू को स्प्रेड कर लूँगी। यहाँ पर पैन मेरा गरम हो गया है। बटर लगाऊँगी। सैंडविच को सेक लूँगी। ऊपर से भी बटर लगा दूँगी। स्प्रेड करते हुए अच्छे से स्प्रेड कर दूँगी।
उलट पलट करके क्रिस्प होने तक दोनों साइड सेक लूँगी इसे। सैंडविच दोनों साइड से सिक गया है तो मैं इसे प्लेट में निकाल लूँगी और इसी तरह से सारा सैंडविच बना लूँगी। मैंने सैंडविच को प्लेटिंग कर दिया है सॉस के साथ। बहुत ही क्रिस्प बना है ये, बहुत ही डिलीशियस है। तो इस तरह से ज़रूर ट्राई करें, घर में सभी को बहुत पसंद आने वाला है।
फ्रेंड, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है? अगर अच्छी लगती है तो लाइक करें, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा वॉच करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक बाय, टेक केयर।